निष्कर्ष को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस छोटी सी वीडियो में समझ लेते हैं। निष्कर्ष को इंग्लिश में कंक्लूजन या फाइंडिंग्स कहते हैं। कंक्लूजन या फाइंडिंग्स। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मुझे उनकी पुस्तक का निष्कर्ष बहुत रोचक लगा, तो आप कहेंगे I found the conclusion of his book very interesting. I found the conclusion of his book very interesting. अगर आप ये कहना चाहें कि हम ठोस सबूत के बिना उनके निष्कर्ष को स्वीकार नहीं कर सकते, तो आप कहेंगे we can not accept his findings without tangible evidence. We can not accept his findings without tangible evidence.
अपनी इंग्लिश को बेहतर करने के लिए ऐसी ही हज़ारों वीडियोस आप चैनल के होम पेज पर जाकर देख सकते हैं और आने वाली ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।